हेलो गेमर्स तो कैसे हो आप सब और कैसे चल रही आपकी गेमिंग होफूली सब बढ़ियां चल रही होगी तो आज हमारे पास आ चुका है Samsung Galaxy F22 Unboxing Unit आज हम इसी करेंगे फटा फट अंबॉक्सिंग और साथ में करेंगे इसकी Free Fire Gameplay Performance Test तो फट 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 Unboxing कर लेते हैं और देखते हैं क्या कुछ देखने को मिलता है हमें तो Unboxing करते हैं सबसे पहले जो अपने को देखने को मिलता है वह है तो आज हम देखेंगे इसकी क्या कुछ प्रफॉर्मेंस रहने वाली है इस फोन की तो अपनी अन्बॉक्सिंग हो चुकी है अब हम सीरे चलते हैं फ्रीफायर गेंप्ले की तरफ तो फ्रीफायर गेम स्टार्ट करने से पहले हम कुछ सेटिंग्स और सेंसिटिविटी देख करेंगे क्योंकि बहुत सारे बंदे क्का कंथे पूछते हैं गाइस की सेटिंग्स में सेंसिटिविटी क्या है फार बटन की साइज क्या है तो संसिटिविटी की बात करो तो आप ग इसा 47 to 52 के बीच में ही रखता हूँ और अगर इसके डिस्प्ले सेटिंग्स की बात करो तो गाइस इसमें आराम से आप हल्टरा पे हाई रिजॉलिशन हाई एप्पेस ऑन और शैडू ऑन करके भी गेमप्ले स्मूथ कर सकते हो तो गाइस यह हो गई अपनी सेटिंग्स की बात अब हम करते है इस फोन में गेमप्ले की बात तो गाइस गेमप्ले की मामले में मैं पास– hopeless गयंटे गेमिंग गये इस फोन में और अभी तक मैरे को ज्यादा दिक्कत नहीं दिखी है सबसे पहले गर मैं बात करूँ इसकी display की guys तो यह display जो इस phone में वो एक plus point है इस phone की क्योंकि इसकी जो display है guys वो 90Hz है पुछ सुपर AMOLED display तो guys इसमें जो मेरे को touch response लगा वो बहुत ही अच्छी लगी मेरे को और साथ में बोलो इसकी sensitivity display की तो वो भी बहुत ही जादा है और एक बात अगर इसकी brightness की में बात करूँ तो guys इसकी 50% brightness on करती कुछ जादा ही bright लगने लगता है तो मसलब ये भी एक plus point है guys क्योंकि AMOLED display है तो इसकी वजह से आपको बहुत ही जादा brightness देखने को मिल जाती है और अगर guys मैं इसकी fps की बात करूँ तो guys इसमें fps जो है वो 36 to 40 देखने को मिली मेरे को मैंने 56 गंटे gaming करी और इसने 40 fps मेंटेन कर रखा है और इसके बाद अगर मैं बात करूँ इसमें smoothness की तो guys ultra पे मैंने 56 गंटे gaming करी तो मेरे को तीन गंटे के बाद थोड़ी सी hitting के कारण बिल्कुल rare lag देखने को मिला है otherwise ये बहुत ही साही performance दे रही है फोन हला कि इसमें जो processor है guys वो है Helio G80 जो कि इस range में थोड़ी सी कम है लेकिन फिर भी इस phone की जो performance है guys वो मेरे को more than expected लगी क्योंकि guys मैंने 56 गंटे gaming करने के बाद भी इसमें बहुत ही कम lag देखने को मिला जो कि इस range के phone में ऐसा बिल्कुल नहीं मिलता है तो guys मैं यहीं बोलूँगा इसकी performance के मामने में की अल्टर पे भी यह phone काफी अची performance दे रही है और guys अगर मैं इसकी screen recorder के साथ साथ gameplay की smoothness की बात करूँ तो guys इसमें थोड़ी बहुत frame drop देखने को मिल गी है shadow on करके high settings पे तो guys अगर आपको screen recorder के साथ साथ smooth gameplay चाहिए तो आपको इसके लिए standard mode पे high FPS on करके screen record gameplay करना होगा ऐसा करके आप बिल्कुली कम lag में आराम से gameplay record भी कर पाऊगे और smoothly खेल भी पाऊगे और guys अगर में इसकी battery की बात करूँ तो guys इसमें battery में कहीं भी दिक्तत नहीं आनीवाली Super AMOLED display होने के बाद भी इसमें 6-7 hours gaming अराम से चल जा रही है और guys अगर में इस phone की plus point और minus point की बात करूँ तो guys plus point में इसकी display आती है display क्योंकि 90Hz refresh rate के साथ Super AMOLED display इस phone में available है जो की साइधी को ही phone प्रोवाइड करती है इस range में Super AMOLED display के साथ 90Hz refresh rate और साथ में इसकी जो दूसरी plus point है वो है guys इसकी battery तो guys battery बहुत ही सही है इसकी 6 hours अराम से gaming हो जाती है पिना किसी problem के और अगर कुछ मैं minus point की बात करूँ minus बोले तो अगर और कुछ जो अच्छा हो सकता था तो guys वो है इसकी processor तो guys बहुत सारे others जो option available है market में इस budget में वो इस processor से थोड़ा better processor प्रोवाइड करवा रहे है इस range में तो guys जो processor है वो कुछ better हो सकता था लेकिन फिर भी मैं बोलूँ तो guys मैं बात करता हूँ gameplay की तो gameplay के लिए guys यह phone बहुत ही सही होने वाला है इस budget में और बात करूँ अगर मैं screen recorder के साथ-साथ gameplay की तो ultra पे guys थोड़ी बहुत lag देने को मिल जाती है इस phone में तो सिर्फ gameplay के लिए तो best है guys और अगर आप recording के साथ-साथ smooth gameplay करना चाहते हो तो वो आपको standard mode पे high fps on करके करना होगा तो guys अगर आप Samsung के fan हो तो guys यह phone आपके लिए है so guys I hope आपको यह review वीडियो अच्छी लगी होगी और अच्छी लगी हो काम की लगी हो तो guys एक like जरूर कर देना और साथ में अगर आप इस channel पे नए हो तो guys subscribe भी जरूर कर देना तब तक के लिए good bye guys मिलते है next unboxing video में कर दो